Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं b.sc फाइनल का थर्ड पेपर हम पढ़ रहे हैं, यूनिट थर्ड हमारी चल रही है। आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं पेलेजिक जोन के बारे में, ठीक है। ऑल्दो मराइन हैबिटेट हम पढ़ रहे हैं जिसमें हमने पेलेजिक जोन तक पढ़ लिया था, बेंथिक जोन भी हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो इकोलॉजी ऑफ पेलेजिक जोन हम पढ़ेंगे और किस तरीके से मराइन हैबिटेट डिवाइडेड होता है वो हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। पेलेजिक जोन क्या है? Pelagic zone include the entire water mass lying above the sea bottom और बेंथिक जोन। बेंथिक जोन से जितना भी ऊपर वाटर मास प्रेजेंट है उसको हम बोलते हैं पेलेजिक जोन, ठीक है। Lying above the sea bottom, sea bottom से अबो एंड बेंथिक जोन से ऊपर की तरफ जितना भी वाटर मास प्रेजेंट है उसको हम पेलेजिक जोन बोलते हैं। फर्दर पेलेजिक जोन जो है टू कैटेगरीज में डिवाइडेड होता है, ठीक है, नेरेटिक जोन और ओशन जोन में ये डिवाइडेड होता है। नेरेटिक जोन क्या होता है? जोन ऑफ शैलो वाटर, जहाँ पे छिछला वाटर प्रेजेंट होता है, छिछला पानी प्रेजेंट होता है जहाँ पे, उसको नेरेटिक जोन कहते हैं। ओशन जोन जहाँ पे high level of water present होता है, ठीक है। तो पेलेजिक जोन जो है फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइडेड होता है, neritic zone and oceanic zone, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं depending upon the light intensity the pelagic zone has been vertically separated. अब जो पेलेजिक जोन है उसमें भी जोन प्रेजेंट होते हैं, फर्दर डिपेंड करता है कि लाइट की इंटेंसिटी कितनी है, ठीक है। तो लाइट इंटेंसिटी कितनी है पेलेजिक जोन में, उसके बेसिस पे भी फर्दर ये दो तरीके से डिवाइड किया गया है, यूफोटिक जोन और एफोटिक जोन में, ठीक है। यूफोटिक जोन और फोटिक जोन में, यूफोटिक को आप फोटिक जोन में बोल सकते हो एंड एफोटिक जोन, दो तरीके से जो है पेलेजिक जोन को डिवाइड किया गया है on the basis of light intensity, ठीक है। लाइट कितनी गिर रही है, लाइट कहाँ तक पेनिट्रेट कर पा रही है, उसके बेसिस पे पेलेजिक जोन को फर्दर दो तरीके से जोन में कैटेगराइज किया गया है। अगर बात करें यूफोटिक जोन की तो इसमें क्या होता है, इंक्लूड अपर सरफेस, ठीक है। यूफोटिक जोन में अपर सरफेस इंक्लूड कर रहा है जहाँ पे जो है लाइट पेनिट्रेट कर पा रही है या फिर सनलाइट आ पा रही है, ठीक है। तो जहाँ पे सनलाइट प्रेजेंट होगी, जाहिर सी बात है वहाँ पे जो है लाइट पेनिट्रेट कर पा रही है, मतलब फोटोसिंथेसिस होगा वहाँ पे। फोटोसिंथेसिस होगा यानी कि वहाँ पे ऑटोट्रॉफ्स प्रेजेंट होंगे, यानी कि प्रोड्यूसर्स वहाँ पे प्रेजेंट होंगे, यानी कि फाइटोप्लैंक्टन्स प्रेजेंट होंगे यूफोटिक जोन में, क्योंकि लाइट की ज़रूरत किसे है, ऑटोट्रॉफ्स को। ऑटोट्रॉफ्स ही जो है फोटोसिंथेसिस करके अपना फूड बनाएंगे, ठीक है। अब यूफोटिक जोन में जो है लाइट प्रेजेंट होती है जिसकी हेल्प से जो है ऑटोट्रॉफ्स अपना फूड सिंथेसाइज करेंगे with the help of photosynthesis, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ऑटोट्रॉफ्स प्रेजेंट होंगे यानी कि फाइटोप्लैंक्टन्स प्रेजेंट रहते हैं यूफोटिक जोन में, ठीक है। पेलेजिक जोन में यूफोटिक जोन में ही जो है फाइटोप्लैंक्टन्स जो है प्रेजेंट रहेंगे, यानी कि प्रोड्यूसर्स प्रेजेंट होते हैं। अब बात करते हैं एफोटिक जोन, जहाँ पे लाइट एब्सेंट होती है, ऐसा जोन, ठीक है।
Lying immediately below the euphotic zone, ठीक है, just below the euphotic zone aphotic zone is present, ठीक है। यूफोटिक के बाद जस्ट एफोटिक जोन जो है वो प्रेजेंट रहता है, जस्ट अपोजिट होता है क्योंकि यहाँ पे क्या है, लाइट पेनिट्रेट कर पा रही है, लाइट प्रेजेंट होती है। एफोटिक जोन में लाइट एब्सेंट होती है, प्रेजेंट नहीं होती, यानी कि पेनिट्रेट नहीं कर पाती है ऐसा zone, lying immediately below the euphotic zone, ठीक है। Light is completely absent, light absent रहती है, photosynthesis does not occur and producers absent, ठीक है। तो यहाँ पे लाइट पेनिट्रेट नहीं कर पाएंगी, इट मीन्स जो है प्रोड्यूसर जो है फूड एब्सेंट होंगे क्योंकि वहाँ पे फोटोसिंथेसिस ही नहीं हो सकता क्योंकि वहाँ पे लाइट ही अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो ऐसे जोन में जो है बेसिकली जू प्लैंकटॉन्स रहेंगे या फिर हम बोल सकते हैं primary produce, primary consumers and secondary consumers जो है प्रेजेंट रहते हैं एफोटिक जोन में, एंड यूफोटिक जोन में जो है वो प्रोड्यूसर प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो ये आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं जोनेशन ऑफ मराइन इन्वायरमेंट, यानी कि मराइन इन्वायरमेंट में किस तरीके से जोन्स जो है प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं पेलेजिक जोन जो हमने डिस्कस किया था उसमें दो तरीके के जोन प्रेजेंट होते हैं, नैरेटिक जोन या फिर नैरेटिक रीजन, ओशनिक जोन या फिर ओशनिक रीजन, ठीक है। नैरेटिक जोन जहाँ पे शैलो वाटर जो है प्रेजेंट रहता है और ओशनिक रीजन जहाँ पे डीप सी लेवल प्रेजेंट होता है। धीरे धीरे नैरेटिक रीजन से अगर हम चलेंगे तो ओशनिक रीजन जो है वो स्टार्ट हो जाता है, पानी की गहराई जो है वो बढ़ती चली जाती है, ठीक है। अगर ओशनिक रीजन की हम बात करें तो फाइटोप्लैंक्टन सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं, यानी कि यूफोटिक जोन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब लाइट की इंटेंसिटी कितनी है पेलेजिक जोन में, उसके बेसिस पे भी पेलेजिक जोन दो कैटेगरी में डिवाइडेड था। कौन कौन सी? यूफोटिक जोन जहाँ पे लाइट की इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा है, यानी कि लाइट वहाँ पे अवेलेबल है, लाइट पेनिट्रेट कर पा रही है, और एफोटिक जोन जहाँ पे लाइट एब्सेंट है, लाइट पेनिट्रेट नहीं कर पा रही या फिर लाइट की इंटेंसिटी बहुत ही कम है, ठीक है। तो यूफोटिक जोन वो जोन है जहाँ पे लाइट अवेलेबल होती है या लाइट की इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, या फिर लाइट अवेलेबल है, इसलिए यहाँ पे फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं क्योंकि फाइटोप्लैंक्टन फोटोसिंथेसिस करते हैं, फोटोसिंथेसिस से ही अपना फूड सिंथेसाइज करते हैं। और एक्वेटिक हैबिटेट की अगर हम बात करें तो फाइटोप्लैंक्टन एक्वेटिक हैबिटेट में प्रोड्यूसर्स होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये ऑटोट्रोप्स हैं, अपना खाना खुद सिंथेसाइज करते हैं। तो फाइटोप्लैंक्टन वहाँ प्रेजेंट होंगे जहाँ पे लाइट अवेलेबल होगी, लाइट पेनिट्रेट कर सकती है। तो अगर अप टू हंड्रेड मीटर की अगर हम बात करें, up to hundred metre light की इंटेंसिटी होती है, लाइट पेनिट्रेट कर पाती है ओशनिक रीजन में, ठीक है। तो यहाँ तक, यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, फाइटोप्लैंक्टन्स प्रेजेंट रहते हैं, यानी कि यूफोटिक जोन जहाँ पे लाइट पेनिट्रेट कर पा रही है।
अगर यूफोटिक के नीचे की तरफ क्या प्रेजेंट है, जस्ट बाद में प्रेजेंट होता है एफोटिक जोन, जहाँ पे लाइट पेनिट्रेट नहीं कर पा रही है, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं लाइट एब्सेंट होती है। तो जहाँ पे लाइट अवेलेबल नहीं है, लाइट एब्सेंट है जहाँ पे, वहाँ पे प्लैंकटोन्स एंड नेक्टोन्स प्रेजेंट होते हैं, पेलेजिक ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि पेलेजिक ऑर्गेनिजम्स यानी प्लैंकटोन्स एंड नेक्टोन्स एब्सेंट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। हम इसको जो है प्राइमरी कंज्यूमर या फिर सेकेंडरी कंज्यूमर भी बोल सकते हैं, ठीक है। प्लैंकटोन्स और नेक्टोन के बारे में हमने पिछले वीडियोस में भी डिस्कस किया था। प्लैंकटोन्स कौन से होते हैं? जो कि वाटर करंट के साथ साथ चलते हैं। जिस तरफ वाटर करंट होगा, यानी कि जिस तरफ पानी का फ्लो होगा, बहाव होगा, उसी तरफ ये फ्लो कर पाएंगे। इंडिपेंडेंट ये फ्लो नहीं कर सकते, या फिर पानी के, पानी का जो करंट है, पानी का जो बहाव है, उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते, फ्री फ्लो नहीं होते, फ्री, फ्री स्विमर नहीं होते, ठीक है। या फिर हम बोल सकते हैं खुद इनमें कैपेसिटी नहीं होती है स्विम करने की। नेक्टोन जो होते हैं वो फ्री स्विमर होते हैं, पानी के करंट के अगेंस्ट ये जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम फिशेस की बात करें तो वो नेक्टोन्स होती हैं, ठीक है, पानी के करंट के अगेंस्ट जा सकती हैं, ठीक है। प्लैंकटोन में ऐसी कोई कैपेबिलिटी नहीं होती है, ठीक है। तो बिलो द यूफोटिक जोन यानी कि एफोटिक जोन में पेलेजिक ऑर्गेनिज्म जैसे कि नेकटोन्स एंड प्लैंकटोन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अगर हम एग्जांपल देखें कौन-कौन से पेलेजिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, diatoms, small algae, blue whale, sperm whale. तो ये कुछ एग्जाम्पल हमने लिए हैं पेलेजिक ऑर्गेनिजम्स के, जो कि पेलेजिक इन्वायरमेंट या फिर, फिर हम बोले कि पेलेजिक जोन में प्रेजेंट होते हैं। यूफोटिक जोन के जस्ट बाद में एफोटिक जोन है, एफोटिक जोन में ये प्रेजेंट होते हैं, जहाँ पे लाइट की इंटेंसिटी बहुत कम होती है या फिर हम बोले लाइट जो है एब्सेंट रहती है, ठीक है। नीचे की तरफ ग्रेटेस्ट डेप्थ यानी कि गहराई प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो इस तरीके से जोनेशन होता है मराइन इन्वायरमेंट की अगर हम बात करें तो, ठीक है। ऊपर की तरफ ओशन लेवल, ओशन रीजन में फाइटोप्लैंक्टन प्रेजेंट है, यानी कि यूफोटिक जोन में। यूफोटिक के, यूफोटिक जोन के जस्ट बाद में एफोटिक जोन प्रेजेंट होता है, जहाँ की लाइट जो है एब्सेंट रहती है, वहाँ पे pelagic organisms plankton and nectons present होते हैं। प्लैंकटोन्स यानी कि जो प्लैंकटोन छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म जो कि वाटर करंट के साथ में फ्लो करते हैं, और नेकटोन जो कि वाटर करंट के अगेंस्ट जा सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल जो हमने डिस्कस किए, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने देखा कि किस तरीके से जोनेशन है मराइन इन्वायरमेंट में, पेलेजिक जोन किस तरीके से प्रेजेंट है, ठीक है। आ, तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I will see in the next one.